हेलो स्टूडेंट, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आपने भी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट अर्थात सी टी 2021 का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है तो आपका भी एक ही सवाल होगा कि मेरे इतने मार्क्स हैं तो मुझे क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? और लगभग लोगों का एक ही सवाल यही आ रहा है कि मेरे इतने मार्क्स हैं और क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? और सी टी के थ्रू कितने गवर्नमेंट कॉलेज अफिलिएट हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज अफिलिएट हैं? सब सब आप सबके सवाल हैं तो मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। और मैं एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, उसी के हिसाब से मैं आपको बता दूं, बता रहा हूं। और यहाँ पर कोई इसकी तरफ से अनाउंस नहीं किया गया है कितने कॉलेज अफिलिएट हैं या इतने कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज अफिलिएट हैं। तो मैं जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है उसी के हिसाब से मैं बताऊँगा। तो पहले हम बात कर लेते हैं गवर्नमेंट कॉलेज की। गवर्नमेंट कॉलेज की तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जैसे आपका एक एस एन मेडिकल कॉलेज हो गया जो कि आगरा में है, एस एन मेडिकल कॉलेज, तो ये भी गवर्नमेंट है। तो यहाँ पर समथिंग साठ चालीस सीट्स हैं, सॉरी साठ नहीं चालीस सीट्स हैं जो कि पूरी तरीके से गवर्नमेंट की हैं, तो ये भी इसके साथ अफिलिएट है। उसके बाद एक है जी I am S अर्थात government institute of medical science, ये भी पूरी तरीके से गवर्नमेंट है और इसमें जो है साठ सीट हैं बीएससी नर्सिंग की, और ये भी जो है अटल बिहारी से अफिलिएट हो चुका है। उसके बाद जेएसवीएम, तो काफ़ी बच्चे जो है जेएसवीएम मेडिकल कॉलेज की तैयारी भी कर रहे थे क्योंकि पिछले साल इसका एंट्रेंस हुआ था और लगभग हर साल एंट्रेंस एग्जाम होता था बीएससी नर्सिंग के लिए, बट इस साल तो अभी इसका फॉर्म ही नहीं आया है। और अब क्या आएगा, क्योंकि इंडियन जो है जो नर्सिंग इंडियन नर्सिंग काउंसिल जो है उसने भी एक नोटिस जारी किया था कि इकतीस दिसंबर तक लगभग नर्सिंग में एंट्रेंस एग्ज़ाम हो जाना चाहिए था नर्सिंग का, तो बट इसका आया नहीं, तो शायद ये भी जो है इसी के साथ अफिलिएट हो चुका है, तो ये भी गवर्नमेंट है, तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा होगा। और मैं आपको बता दूं, अटल बिहारी से ग्यारह ऐसे मेडिकल कॉलेज होंगे जो इसके साथ अफिलिएट होंगे, और इन मेडिकल कॉलेज में अगर नर्सिंग होगा तो ये सारे के सारे फिर गवर्नमेंट होंगे, तो सारे के सारे फिर आपको गवर्नमेंट सीट मिल सकती है। फ़िलहाल ग्यारह होंगे इस साल, अभी ग्यारह ना हुए हों भले, बट होंगे ज़रूर। और साठ नर्सिंग कॉलेज होंगे, साठ जो है नर्सिंग कॉलेज होंगे। तो आप लोगों के मार्क्स मैं आपको बता दूं कितने आने चाहिए जिससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। तो यहाँ पर मैं मार्क्स की बात ना करके मैं रैंक की बात करूँगा, क्योंकि अब तो रैंक आपको पता चल गई है। तो अगर आपकी की रैंक 500 है तो फिर आपको मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज, क्योंकि सीट्स मेरे हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा हैं। अगर आपकी रैंक 500 है तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, और अगर इससे ऊपर है तो प्राइवेट कॉलेज तो मिल ही जाएगा। और एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पर पहले बहुत से कॉलेज थे जो के जी एम यू से अफिलिएट थे, तो वो अब अटल बिहारी से जो है अपना सीट्स फुल करेंगे। मैं आपको बता दूं, अगर वो कॉलेज भी, वो तो सारे के सारे प्राइवेट हैं, बट अगर वो आपको मिल जाते हैं तो उनको छोड़ना बिल्कुल ना, क्योंकि वहाँ पर एडमिशन लेना आपके अच्छे के लिए होगा दोस्तों। बहुत लोगों का सपना होता है ऐसे कॉलेज में एडमिशन लेना, तो आप लोग उन कॉलेज में भी एडमिशन ले सकते हो, बहुत अच्छे कॉलेज हैं वो सब। तो अगर आपकी रैंक 500 है तो आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। 500 रैंक में आप पूछोगे मेरी जनरल कैटेगरी है, ओबीसी है, एससी है, तो मैं बता दूं अगर जनरल है गाइस तो जनरल के लिए तो काफ़ी कंपटीशन होगा, तो डेढ़ सौ तो रैंक होनी चाहिए जनरल की, और ओबीसी और एससी की 500, आप ये समझ लो। तो जनरल वालों की डेढ़ सौ या 200 इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर गवर्नमेंट कॉलेज मुश्किल हो जाएगा मिलना। बट 500 रैंक तक है तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। और यहाँ पर समथिंग जो है सीट्स काफ़ी ज़्यादा हैं, करीब ये समझ लो कि 3600 सीट से कम नहीं होंगी गाइस। तो अगर आपकी रैंक जो है समथिंग कितनी आ जाती है, अगर आपकी रैंक चार पाँच हज़ार छः सात हज़ार तक भी आ जाती है तो आपको कोई ना कोई प्राइवेट और दस हज़ार तक भी जाएगा गाइस, क्योंकि सारे बच्चे एडमिशन लेंगे नहीं जहाँ तक, क्योंकि बहुत बच्चे छोड़ देंगे। तो अगर आपकी सात आठ हज़ार नौ हज़ार तक भी रैंक जाती है तो आपको जो है कोई ना कोई प्राइवेट कॉलेज तो मिल ही जाएगा गाइस। तो आपकी अगर इतनी रैंक है तो आप लोग इतनी टेंशन ना लें। और अभी तो इसकी तरफ से कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है, और हो सकता है ये मेरा वीडियो पब्लिश जब तक हो उसके कुछ समय बाद भी नोटिस आ जाए, क्योंकि यहाँ पर कभी भी अनाउंस किया जा सकता है काउंसलिंग को लेकर। जब काउंसलिंग को लेकर अनाउंस किया जाएगा तो, तो वहाँ पर सारी डिटेल आपको दी जाएगी। वैसे अगर आपने रिजल्ट नहीं चेक किया है तो रिजल्ट आप चेक कर सकते हो गाइज। तो मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपकी रैंक 500 के अंदर है तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है गाइज। और गवर्नमेंट कॉलेज हैं, ऐसा नहीं कि इसमें अफिलिएट नहीं, गवर्नमेंट कॉलेज अफिलिएट हैं, तो आप लोग इसकी टेंशन ना लें गाइज। तो प्राइवेट कॉलेज में भी आपको एडमिशन मिल जाएगा, बट वहाँ की फ़ीस थोड़ा सा ज़्यादा होगी, बट कोई नहीं, स्कॉलरशिप आपको मिल ही जाएगी। अभी तो स्कॉलरशिप का 10 जनवरी जो है लास्ट डेट हो चुकी है, तो आपका अगर फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में हो जाता है तो आप काउंसलिंग कराने के तुरंत बाद आप अपना जो है स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर सकते हो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी गाइज। मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि आपको स्कॉलरशिप इस साल मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो काफ़ी बच्चों ने पहले कमेंट किया कि इस साल तो हम बीएससी नर्सिंग करेंगे तो हमें स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। तो फिर मुझे लगा उस पर वीडियो बनाना चाहिए तो मैंने वीडियो बना दिया था और मैंने बोला था कि आपकी 10 जनवरी तक तो स्कॉलरशिप की डेट जाएगी ही जाएगी और ये कंफर्म भी हो गया है, आप वेबसाइट पे भी चेक कर सकते हो। 10 जनवरी तक स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे जाएँगे। तो आप लोग काउंसलिंग जल्दी से जल्दी करा लोगे तो और अच्छा होगा। तो यही कुछ जानकारी थी, और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना। मेरे चैनल पर पहली बार तो, तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना।